नमस्कार, मैं Dr. Amritaksha Deb, मैं एक नेफ्रोलॉजिस्ट हूँ कलकत्ता से, और मैं आज आप लोगों को anemia, जो एक कॉमन प्रॉब्लम है chronic kidney disease में, इसके बारे में बताना चाहता हूँ। सबसे पहली बात, chronic kidney disease वो किडनी की बीमारियाँ हैं जो तीन महीने से ज़्यादा पुराना हो। अब जिनको भी chronic kidney disease रहता है और सिग्निफिकेंट ग्रेड का रहता है, मतलब कि जो C K D stage wise, stage three, stage four या स्टेज फाइव, इन सब में खून की कमी होती है। अब खून का कमी क्यों होता है और हमें इसके लिए रोकथाम क्या करना है, इसके बारे में मैं आपको बताना चाहता हूँ। सबसे पहली बात, किडनी एक हार्मोन बनाता है जिसका नाम है एरिथ्रोपोइटिन। जैसे हम सब जानते हैं कि पैनक्रियाज इंसुलिन बनाता है जिससे शुगर कंट्रोल रहता है, वैसे ही किडनी एक हार्मोन बनाता है जिसका नाम एरिथ्रोपोइटिन है, और ये हार्मोन हमें मदद करता है हीमोग्लोबिन तैयार करने में। तो जिसको भी chronic kidney disease होता है, क्योंकि एरिथ्रोपोइटिन का मात्रा कम हो जाता है या इसका रेजिस्टेंस होता है, मतलब तैयार होने के बावजूद ये ठीक से अपना काम नहीं कर पाता है, दोनों चीज़ों के वजह से खून का मात्रा कम होने लगता है। दूसरा यह है कि इन सब मरीज़ों में बार-बार ब्लड टेस्ट किए जाते हैं, उससे भी खून निकलता है। जीआई लॉस, मतलब पेट से खून का लॉस होना, ये भी इनमें कॉमन है। खाना ये ठीक से खाते नहीं हैं, जिसके वजह से आयरन की कमी और बाकी विटामिन्स की कमी भी हो जाती है। तो ये सारी चीज़ें मिला के chronic kidney disease का anemia होता है। इसका मैनेजमेंट भी ऐसा ही है। सबसे पहले हमें सोचना है कि हाँ, कोई मात्रा कम है, जैसे आयरन का मात्रा कम हो, बी ट्वेल्व या फोलिक एसिड का मात्रा कम हो, तो पहले उसको पूरा किया जाए। कहीं से ब्लड निकल रहा है तो वो ब्लड लॉस को हम ठीक करें। और तीसरा फिर है कि हाँ, अब दोनों सब हमने कर लिया फिर भी anemia है, तो एरिथ्रोपोइटिन दिया जाता है, जो कि इंजेक्शन के माध्यम से अवेलेबल है, जिसको हफ्ते में दो बार इस्तेमाल करना होता है। इसके कुछ लॉन्ग एक्टिंग फॉर्म्स है जो हफ्ते में एक बार या महीने में एक बार इस्तेमाल से भी काम चलता है। ज़्यादातर ये इंजेक्शन्स के माध्यम से दिए जाते हैं, जिनसे खून बनने में मदद मिलता है। अब दूसरी ये इंपॉर्टेंट चीज़, सब में टारगेट जो हीमोग्लोबिन है, जैसे नॉर्मल हीमोग्लोबिन तेरह ग्राम चौदह ग्राम होता है, मगर chronic kidney disease में हमें तेरह या चौदह ग्राम हीमोग्लोबिन नहीं रखना होता है। इसमें हमारा टारगेट ये है कि नौ से ऊपर हीमोग्लोबिन रहे, नौ से ग्यारह के बीच में सबसे अच्छा माना जाता है। ब्लड ट्रांसफ्यूजन्स जहाँ तक हो सके हम लोगों को रोक के रखना है। ब्लड ट्रांसफ्यूजन तब करते हैं जब सात से कम हीमोग्लोबिन हो जाए, तब हम लोग ब्लड ट्रांसफ्यूजन करते हैं। धन्यवाद।